नमस्कार दोस्तों भागवान आप सभी कब भला करो रहे आपकी सारी इक्षा है यहां मैंनो कमना पूरी हों दोस्तो अजीस सात की विषय में आप सभी ko महत्पन जान करेंगा जिसमें सर पतर में आप फिंगर के analysis के बातुotros चिन less capable इस ऑ पर पर करते हैं आप सब कि सम्हне के सबने व्यक्त करूंगा। इसके लोग यहाँ पर देख पाएंगे कि लिटिल फिंगर की लेंद शॉट है, थर्ड फिंगर के फिर्स्ट पॉर्स से नीचे है, जिसके करण कम्यूनिकेशन इसके में थोड़ी प्रॉबलम रहती है, जैसे एक प्रकार के शर्मेला पन अपोजिट जेंडर के प्रती, मन के अपनी बात को दवाय रखना, प्रॉपलली अपनी बात को नहीं कह पाना, प्रॉपलली किसी चीज़ के प्रेजंटेशन भी नहीं दे पाना, थोड़े से कामों में डीले होना, इन सब की योगों को यह बताता है, थर्ड फिंगर के लिए यहाँ पर ज्यादा अच्छी है, जिसके करण रिस्क के टेकिंग नेचर हेगा, हमेशा लाइफ में कुछ निया करते रहेंगे और कुछ निया करने से और कुछ निया अडॉपर करने से भी किसी प्रकार की हिच्चे चार्ट, घवरार्ट नहीं रहें इन में, और लाइफ में नेम फिम के एक चु Casey हैं करतें अपने आपको हर परिस्थिती में ढाल लेने वाले भी और हर व्यक्ति के साथ अपना जो है सामाजस्य बिठा लेने वाले होते हैं अंगुठा थोड़ा से शौट है आपका तो थोड़ा फास्ट डिसीजन मेकिंग वाली हैबिट आपकी रहेगी कि बहुत जल्द बाजी हर बड़ी में नेर्णे लेंगे कारे करेंगे और उन कार्यों के अंदर भी बहुत जल्दी फटा फट चेंजर भी ले आएंगे आप औ अपर भी इस प्रगर का यव की कशिन बनना जो इस प्रगर से बन रहा है आपके हात में हाला कि खुला वाहे प्रौपर यव नहीं है लेकिन इस प्रगर के चिन बनने की करण भी जो इंटेलीजेंस होती है ऐसे लोगों में बहुत अच्छी देखने को मिलती है जिसके के लिए ज्यादा अच्छी है तो लॉजिकल नेचर आपका इस कारण से रहेगा पाम के साइस की विशे में चर्चा करें तो पाम जो है बहुत आपका जो है फ्लवी है यहाँ पर मतलब कुल मिला करके फूला हुआ जो है आपका हाथ यहाँ पर सारे परवत देखने को मिल रह आता है और खूले पन वाला नेचर जो है यहाँ पर व्यक्त आपका हो रहा है यहाँ पर आपके हाथ में एक-एक परवत कर सभी परवत के बारे में बता दे तो इसको पहले श्क्वेरिश यह है जो है है जिसके करण मेहनती जो पन है आपके अंदर अच्छा रहेगा अब यहाँ पर एक परवत कर सभी परवत रेखाओं के बारे में, मनी, करियर, शादी, इन सबसे रिलेटेड भी महत्तु जान करी, उसी में रहने वाली रहेगी, तो गुरु के शेदर से यहाँ प्रारम करते हैं, तो गुरु परवत आपका यहाँ पर बेहद ही नॉर्मल है, न ज ज़्यादा लॉयल आप रिलेशन के प्रती भी रहेंगे, यानि जिससे रिलेशन निभाएंगे, अपने तरफ से 100% देंगे, और किसी को धोका चाहा करके भी नहीं दे पाएंगे, विष्णु सिंबोल हाथे बन रहा है, तो स्टार्टिंग लेफ थोड़ी सी गही न कि तक प्रारंब हुआ है, तो लाइफ में आप धार्मिक भी बेहद रहेंगे, और आप जितना भी रहें, आपके लिए उतना ही है, ये जो है शुब परिणाम देने वाला रहेगा, और बहुत ज़्यादा अंबीशियस भी आप रहेंगे, मतलब लाइफ में हमेशा कुछने को अपने लाइफ को जो लाइफ के स्टेंडर्ड है, उसको बढ़ाते रहेंगे, रोयल्टी लाते रहेंगे इस प्रकार से, शनी जो परवत है आपको कुल मिला करके अच्छा है, और यहाँ पर भाग रेखा के उशे में चर्जा करें, तो बिलकुल शुकर के शेदर से प्रा वाइस आपके चेंजेस रहेगा, अधरवाइस देखा जाए तो भाग आपका बहुत मजबूत है, शुकर के शेदर से निकल रहा है, तो फैमिली सपोर्ट, अटेज्मेंट बेहद रहता है, मतलब बच्पन से ही फैमिली का सहीयोग अच्छा रहता है, कोई कमी नहीं रहती हर प्रकार की सुक सुईधा, जो मनोकामना रहती है, सब पूरी होती है, फिर उसकरत से एक इंडिपेंडेंट फेट लाइन भी निकली हुई है, जो कार्यों को बहुत आसान कर देती है, जीवन में जो जो चाहते हैं, सब मिल की ही रहता है, और हर प्रकार की बेसिकली जो यहाँ पर शनी के छेतर के बाद सूरी पर यहाँ पर चर्चा करें, तो मस्तिश की रेखा कि ऊपर से आपकी सूरी रेखा यहाँ प्रारंब हो रही है, जो इस प्रकार से यहाँ पर चल रही है, सूरी रेखा आपके हाँ में एक से ज्यादा है, तो एक से ज्यादा छेतरों में आपका कहीं न कहीं ध्यान है तो इस करण्ट से जो फोकस है उसमें थोड़ी से कमी आपके रहेगी लेकिन जो नेम फिम आप अपने लाइफ में चाह रहे हैं वो सब मिलेगा थोड़ा स्ट्रगल भी इस करण्ट से बढ़ता है विक्ति का मरकरी माउंट आपके यहाँ पर नॉर्मल है थोड़ा सा दबा हुआ है तो कहीं न कहीं आप मन की बाद बहुत अच्छे से दबा लेने वाले रहेंगे और यहाँ पर हरदे रेखा कि अंत में इस प्रकार के आकरति बनने के साथ गुड़ सेंस ओफ हूमर हसमों खास से कवी य आप दूसरे से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन्स लगा लेने वाले रहेंगे और कहीं न कहीं सामने वाला विक्ति उन एक्सपेक्टेशन को फुल्फिल नहीं कर पाएगा जिसके करण कहीं न कहीं धोखा मिलने की योग इस करण से बनते हैं और यह आपके सा निरंत होता रहेगा तो थोड़ा इन सब चीजों पर ध्यान रखिए आप किसी से ज़्यादा भरोसा यह उम्मीद मत करें क्योंकि एक तो आपके इमोशनल नेचर भी बहुत ज़्यादा है जब गुरु परवत पर एक दम ऊपर के और पर स्वास्तिरेका पहुच जाए तो ऐसा व अधरवाइस बाहरी दुनिया में आएगा तो थोड़ा सा ट्रबल फेस करना ही पड़ता है अधरवाइस आप दिल से ज़्यादा सोचने वाले रहेंगे दिल के द्वारा ही ज़्यादा निर्णे भी लेंगे अपने जिवन में और माइंड लेन के विशे में यहाँ पर आत मतलब मेंटल थोड़े से इशूज रहेंगी जैसे कारियों में देरी हो सकती हैं जो आप परिणाम चाहते हैं वो नहीं मिल पा रहा हो और किसी प्रगार का जहनज़ट जगडा बे मतलब की बातों में पढ़ने के कारण भी जो है मानसिक तनो बनता है क्योंकि माइंड आपको WhatsApp पर दूँगा ताकि आपको benefit मिल सके और यहाँ पर आपकी mind line बिल्कूल straight चल रही है तो बहुत strong आपके mind line है यानि बहुत मजबूत आपका व्यक्ति तो है जब किसी इंसान का mind line इतना long हो तो ऐसा व्यक्ति के जीवन में चाहे किसी भी प्रगार की दिक्कत परशा अगर career wise देखे तो आपका career बहुत अच्छा रहने वाला है क्योंकि आप किसी भी studies को prefer कर सकते हैं और studies में याद रखनी की शमता सबसे main होती है आपके अंदर बहुत है आपको तो even पुरानी से पुरानी बाद भी अभी तक बहुत properly याद रहेगी तो यह जो है studies में बहुत bright योग बनता है आपका sunny भी अच्छा है और साधी साथ सूर्य पर थोड़े सा work करने की जरूवत है otherwise रेखा की विशे में बात करें तो नौकरी पेशा career wise देखा जाए तो बहुत success मिलने की योग आपके बनते वे देखने को मिल रहे हैं और यहाँ पर आए आपके lifeline के उप स्टेट में किसी country में जो है जाने के योग आपके बहुत प्रबल बनते वे देखने को मिल रहे हैं और यहाँ पर आपका lifeline comparatively अच्छा ही flow में है और उसके parallel चलने वाल इस प्रकार के सहीयोगी रेखा life को और ज्यादा strong बनाती है lifeline को जब lifeline strong होता है तो व्यक्तिक के क्योंकि दूसरों का सही होगा आपके जीवन में निरंतर आपको मिलता रहेगा अब उसी के बीच में यह देखिए कि कितनी साड़ी यहाँ पर आड़ी रेखाएं यह सारी के सारी राहू लाइन से जो इतना ज़्यादा trouble create कर रहे हैं लेकिन इसका meaning बिल्कुल zero हो गया क्यो जीवन में मिली है और मिलते भी रहेगी मंगल परवत आपका यहाँ पर नॉर्मल है अंदुरणी बहारी दोनों में से बहारी मंगल आपका ज्यादा उभरावा है तो कहीं न कहीं excitement हर चीज के आपके अंदर बहुत ज्यादा रहेगी साहस भी आपके अंदर किस चीजों के प्रती बहुत ज्यादा रहेगा बहुत आपके अंदर होसला रहेगा जुनून रहेगा किसी से भी मिलेंगे तो बहुत जुनून होसले के साथ और यह जो है बहुत ही mentally strong nature को create करता है जब बाहरी मंगल strong हो तो और साथ ही साथ शुक्र परवत भी कहीं न कहीं आपका strong है जब खावटी जो चीजे होती है रोयल्टी वाली जो चीजे होती बड़ी बड़ी गुड जो standard of living को create करें वो सारी चीजे आपके पास लाइफ में रहेगे तो सारा सुख है आपके पास क्योंकि शुक्र आपका अच्छा है और शुक्र पर भी सीधी खड़ी रेखा इन सब अच्छा मिलेगा लाइफ में अचानक से changes भी रहेंगे बहुत progress की योग भी आपके हाथ में बन रहे हैं अब यहाँ पर चंदर के में जो बहुत आड़ी रेखा है तो एक प्रकार से आपके अंदर एक प्रकार का कहीं न कहीं जो है अस अंतुष्टी है आपके मन के अंदर में और एक प्रकार से आपके अंदर भय भी है जो आप दूसरों को दिखाना नहीं चाहते क्योंकि जब इस प्रकार की रेखा हूँ तो एक तीकम मन बहुत जल्दी भटकने वाला होता है कैसी एक जगह पर एकाग रिचित आप नहीं रह पाएंगे तो इसके लिए थोड़ जिसके कराण धन आपके जीवन में अच्छा रहेगा और उस धन का आप सदूपियोग भी कर पाएंगे तो ये थी कुछ महत्मुर बात आपके हाथ से रिलेटेड आश्यो करता हूँ सभी प्रोष्णों को अत्तर मिल गया हो